गाइस, वैसे तो विमान हाईजैकिंग जैसी घटनाओं को आतंकियों द्वारा ही अंजाम दिया जाता है और पकड़े जाने पर उन आतंकियों को कड़ी से कड़ी सजा भी दी जाती है, मगर हम आपको विमान हाईजैकिंग की एक ऐसी सच्ची घटना के बारे में आज बताने जा रहे हैं जहां विमान का अपहरण करने वाले अपराधियों को न सिर्फ जेल से छोड़ा गया बल्कि वो अपराधी आगे चलकर देश के प्रधानमंत्री तक बने और वर्षों तक पद पर रहे। इतना ही नहीं, एक नहीं बल्कि हाईजैकिंग में शामिल दो दो अपराधी प्रधानमंत्री बने। इस विमान हाईजैकिंग का भारत से काफी गहरा रिश्ता था। तो आखिर ये घटना कहाँ की है? कौन विमान का हाईजैकर था जो आगे चलकर प्रधानमंत्री बना और इस विमान अपहरण की वजह क्या थी? चलिए जानते हैं सब कुछ इस वीडियो में। यकीन से परे इस कहानी को आज हम शुरू करने जा रहे हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए कहानी शुरू करते हैं। तारीख थी 10 जून 1973। तय शेड्यूल के मुताबिक रॉयल नेपाल एयरलाइंस का एक 19 सीटर पैसेंजर एयरक्राफ्ट 19 यात्रियों को लेकर नेपाल के विराट नगर एयरपोर्ट से काठमांडू के त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक ले जाने के लिए तैयार था। इस फ्लाइट में 19 पैसेंजर्स के अलावा 3 क्रू मेंबर्स, 19 पैसेंजर्स में से एक पैसेंजर बेहद खास था। वो थी उस समय बॉलीवुड में अपनी अलग पहचान रखने वाली एक्ट्रेस माला सिन्हा। सारी फॉर्मेलिटीज पूरी हो जाने के बाद फाइनली आठ बजकर तीस मिनट पर फ्लाइट अपनी मंजिल की ओर निकल पड़ती है। फ्लाइट के टेक ऑफ के कुछ मिनट बीत जाते हैं बड़े आराम से, तो फ्लाइट के अंदर मौजूद यात्री भी निश्चिंत हो जाते हैं और अपनी मंजिल आने का इंतजार करने लगते हैं। मगर उन्हें कहाँ पता था कि उनका ये इंतजार उम्मीद से कहीं ज्यादा लंबा होगा और अगले ही कुछ मिनट में जहाज में एक बड़ी अनहोनी होने वाली है। दरअसल जब जहाज टेक ऑफ किए हुए महज पांच मिनट ही बीते थे कि अचानक से तीन यात्री अपनी अपनी सीट से उठते हैं और सीधे कॉकपिट में जाकर पायलट के सर पर पिस्तौल तान देते हैं। इसके अलावा अन्य व्यक्ति हाथ में जिंदा हैंड ग्रेनेड लेकर जहाज के अंदर खड़े हो जाते हैं। वो व्यक्ति चिल्लाते हुए कहता है कि अगर किसी ने जरा सी भी चालाकी की तो सब के सब मारे जाओगे, इसलिए बेहतर है कि सब खामोश बैठे रहो। इस स्थिति की गंभीरता को देखते हुए सभी यात्री खामोश रहते हैं। यात्रियों पर पूरे तरीके से नियंत्रण स्थापित करने के बाद अब हाईजैकर पायलट को डरा धमकाकर अपने हिसाब से जहाज उड़ाने का दबाव बनाने लगते हैं। हालात को देखते हुए पायलट भी इन हाईजैकर की बात मानने को तैयार हो जाते हैं, क्योंकि इन हाईजैकर के पास बंदूक के साथ साथ बम भी था। अगले ही पल एक हाईजैकर अपनी पॉकेट से कागज का एक टुकड़ा निकालता है और जहाज को उस कागज के टुकड़े पर बने नक्शे के हिसाब से उड़ाने के लिए कहता है। नक्शे में समझ आ रहा था कि जहाज का रुख मोड़कर अब विराटनगर से काठमांडू की बजाय विराटनगर से बिहार की तरफ करना था। आपने सही सुना, बिहार के फोरबिसगंज की तरफ ज्यादातर लोग समझ पा रहे थे कि आखिर इस हाईजैकिंग का मकसद क्या है और फ्लाइट को बिहार ले जाने का क्या मतलब है।
फिर भी हाईजैकर के कहने पर अब जहाज़ को कागज़ पर बने मैप के हिसाब से उड़ाते हुए बिहार की तरफ़ मोड़ दिया जाता है और कुछ ही समय बाद जहाज़ बिहार के फारबिसगंज के आसमान में उड़ने लगता है। इतना सब कुछ हो रहा था, मगर हाईजैकर ने अभी तक अपनी कोई डिमांड भी नहीं बताई और ना ही किसी यात्री को कोई नुकसान पहुंचाया। इसलिए लोग समझ नहीं पा रहे थे कि इस जहाज़ को हाईजैक करने का मकसद क्या है। अब तक जहाज़ के अंदर मौजूद लोगों के सामने जहाज़ हाईजैक करने के मकसद स्पष्ट नहीं हो पा रहा था। अब उनके सामने एक नई समस्या आ गई और समस्या की वजह थी कि हाईजैकर की नई डिमांड। अब हाईजैकर पायलट पर जहाज़ को फारबिसगंज के एक घास के भरे मैदान पर उतारने के लिए कहते हैं और ये खतरे से खाली नहीं था। पायलट उन लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं कि अगर हम इस तरीके से जहाज़ को एक मैदान में उतारने की कोशिश करेंगे तो जहाज़ दुर्घटनाग्रस्त हो सकता है, मगर इसके बावजूद हाईजैकर नहीं मानते और जहाज़ को उसी खाली मैदान में उतारने की जिद करने लगते हैं। जब कोई रास्ता नज़र नहीं आता तो आखिरकार पायलट जहाज़ को उसी घास वाले मैदान में उतारने के लिए राज़ी हो जाते हैं। अब जहाज़ मैदान में उतर चुका था, लेकिन अभी भी पायलट और दूसरे लोग समझ ही नहीं पा रहे थे कि जहाज़ को यहाँ उतारने का मकसद क्या है और हाईजैकर का अगला मूव क्या होने वाला है। खैर, जब जहाज़ लैंड हो जाता है तो कुछ लोग जहाज़ के पास होते हैं और जहाज़ के पिछले हिस्से में मौजूद तीन बक्सों को जल्द से जल्द वहाँ से उतारकर पहले से मैदान में खड़ी एक जीप पर डालते हैं और वहाँ से सभी रफू चक्कर हो जाते हैं। वो तीनों हाईजैकर भी जहाज़ से उतर जाते हैं, मतलब यहाँ जहाज़ को हाईजैक करने का मकसद पूरा हो चुका था। सभी यात्री और क्रू मेंबर सुरक्षित थे। तो आखिर जब इन अपहरणकर्ताओं ने ना किसी पायलट को, ना किसी यात्री को नुकसान पहुंचाया और ना ही अपनी बात मनवाई, तो आखिर इस हाईजैकर का मतलब क्या था? तो आखिर इस हाईजैक का मतलब क्या था? मतलब जहाज़ से उतारे गए उस तीन बक्से में था। जहाज़ से जो तीन बक्से उतारे गए थे उसमें तीस लाख भारतीय रुपए थे। तीस लाख रुपए आज भी कोई छोटी मोटी रकम नहीं, और तब तो उसकी वैल्यू और भी कहीं ज़्यादा थी। तो आखिर ये तीस लाख रुपए किसके थे और जहाज़ में क्या कर रहे थे? ये तीस लाख भारतीय रुपए नेपाल सरकार के थे, जो भारत से नेपाल लाए जा रहे थे। पहले ये पैसा बिहार के अररिया से सड़क के माध्यम से विराटनगर पहुंचाया गया और विराटनगर से इसी जहाज़ के ज़रिए तीन बक्सों में रखकर काठमांडू पहुंचाना था और वहाँ से ये पैसा नेपाल के राष्ट्रीय बैंक में चला जाता, मगर ऐसा कुछ नहीं हो सका क्योंकि रास्ते में से ये पैसे उड़ा लिए गए। ये नेपाल के इतिहास की पहली हाईजैकिंग और पहली इतनी बड़ी चोरी थी। पूरे नेपाल में हंगामा मच चुका था क्योंकि इतने बड़े कांड को भारत में अंजाम दिया गया, इसलिए भारतीय सरकार भी एडी चोटी का जोर लगाकर जल्द से जल्द इस अपहरण कांड में शामिल अपराधी को पकड़ना चाहती थी। इस पूरे मामले की जांच नेपाल के साथ साथ भारत में शुरू होती है। कुछ ही देर की इन्वेस्टिगेशन के बाद जहाज़ के अंदर मौजूद हाईजैकर्स की पहचान बसंत भट्टा राय, दुर्गा सुवेदी और नागेंद्र प्रसाद दुंगेल के तौर पर की जाती है। शुरुआती जांच में ही खुलासा होता है कि इस लूट कांड को नेपाल कांग्रेस से जुड़े लोगों ने अंजाम दिया है।
समय के साथ साथ जांच आगे बढ़ती है, इस लूट कांड में शामिल अपराधियों की लिस्ट भी लंबी होती चली जाती है। इस पूरी लूट का मास्टरमाइंड गिरिजा प्रसाद कोइराला को बताया जाता है। नेपाल पुलिस के हाथ तो खाली रहते हैं, मगर भारतीय पुलिस ताबड़तोड़ छापेमारी करते हुए कुछ ही महीनों के अंदर कई अहम आरोपियों को गिरफ्तार कर लेती है और फिर उनसे पूछताछ का सिलसिला शुरू होता है। पूछताछ में कुछ हैरान कर देने वाले खुलासे होते हैं। दरअसल ये वो समय था जब नेपाल में लोकतंत्र खत्म हो चुका था और सारा सिस्टम नेपाल के राजा अपने हाथ में ले चुके थे। सभी तरह के राजनीतिक पार्टियों को बंद कर दिया गया था और पंचायत स्तर से शासन चल रही थी। ये बात लोकतंत्र के हिमायतियों को पसंद नहीं आई और उन्होंने नेपाली राजा के खिलाफ हथियार उठाने का फैसला कर लिया और संघर्ष के रास्ते पर उतरकर इस मूवमेंट को बड़े स्तर पर लीड कर रहे थे। गिरिजा प्रसाद कोइराला और नेपाली कांग्रेस के नेतृत्व में ये पूरा मूवमेंट चल रहा था। लंबे समय तक ये मूवमेंट लोगों द्वारा दिए गए चंदे के पैसों से चल रहा था, मगर एक समय ऐसा आया जब विरोधियों के पास पैसे की भारी कमी हो गई और ऐसा लगने लगा कि लोगों को लोकतंत्र के समर्थन में चलाया जा रहा है, विरोध पैसे की कमी की वजह से बंद हो जाएगा। ऐसे में गिरिजा प्रसाद कोइराला ने पैसे जुटाने के तरीके पर काम करना शुरू कर दिया और एक के बाद एक लोगों से मिलने लगे। जब गिरिजा प्रसाद कोइराला को पैसे जुटाने की कोशिश में लगे हुए थे, इसी दौरान उनकी मुलाकात दुर्गा सुबेदी नाम के एक व्यक्ति से हुई। दुर्गा सुबेदी भी लोकतंत्र के हिमायती थे और खुलकर नेपाल के महेंद्रा परिवार का विरोध करते थे। इसी कारण इन्हें जेल में भी डाल दिया गया था। जेल में रहते हुए दुर्गा कुछ वर्षों पहले जापान में पैसों के लिए अपहरण किए गए जहाज अपहरण कांड के बारे में पढ़ते थे और ये आइडिया पसंद आता था और ये वही आइडिया था जो गिरिजा प्रसाद कोइराला को भी देते हैं कि अगर हमने सरकार का पैसा लूट लिया तो फिर हमारी समस्या कम हो सकती है। गिरिजा प्रसाद कोइराला को भी ये आइडिया अच्छा लगता है। अब ये दोनों मिलकर एक जहाज हाईजैकिंग के जरिए पैसा निकालने की फिराक में लग जाते हैं। इसी कोशिश के तहत इन दोनों की मुलाकात मदान आर्याल नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो विराट नगर में नेपाली राष्ट्रीय बैंक में काम करते थे। मदान भी लोकतंत्र के समर्थक थे। ऐसे में गिरिजा प्रसाद कोइराला मदान को अपने प्लान के बारे में समझाते हैं और मदन से बैंकों से होने वाले पैसों की मूवमेंट से जुड़ी जानकारी लेते हैं, क्योंकि मदन बैंक में एक ऊंचे पद पर कार्यरत था, इसलिए उसे हर छोटे बड़े बात की इंफॉर्मेशन होती थी। एक दिन मदन को पता चला कि नेपाली सरकार भारत से 30 लाख रुपए जहाज के जरिए मंगवा रही है। मदन इस बात की जानकारी गिरिजा प्रसाद कोइराला को देता है और फिर तय किया जाता है कि अब सभी क्रांतिकारी मिलकर यही पैसा लूटेंगे और इन पैसों का नेपाल में लोकतंत्र के समर्थन में चल रहे आंदोलन को गति देने के लिए तथा आंदोलन के लिए हथियार खरीदने के लिए किया जाएगा। सब कुछ तय होने के बाद इस मिशन में बसंत भट्टाराई और नागेंद्र प्रसाद भी शामिल किया गया और यही दोनों दुर्गा सुवेदी के साथ मिलकर जहाज को हाईजैक करते हैं। इस प्लेन हाईजैकिंग प्लान में कुछ भारतीय लोगों को भी शामिल किया गया। प्लान में शामिल प्रमुख भारतीयों में गणेश शर्मा नाम का एक व्यक्ति था। जब ये जहाज को फॉरेंसगंज के मैदान में लैंडिंग करवा लेते हैं तब सबसे पहले गणेश शर्मा ही एक जीप लेकर जहाज़ के पास आता है और फिर जहाज़ में से पैसे से भरे तीनों बक्सों को उतारकर जीप में डाल दिया जाता है। फिर सभी हाईजैकर्स तथा उनके साथी जीप से वहाँ से निकल जाते हैं। खुलासे के मुताबिक अभी ये पैसे को लेकर सबसे पहले दार्जिलिंग जाते हैं और तीन अलग अलग गाड़ियों को बदलते हुए ये दार्जिलिंग से बनारस पहुँचते हैं और बनारस से बाद में ये सभी पैसे लेकर बॉम्बे जाते हैं। फाइनली बॉम्बे में पैसे को ठिकाना लगा दिया जाता है। पैसे की एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में गिरजा प्रसाद कोयला के अलावा चक्र प्रसाद वस्तोला ने भी अहम किरदार निभाया। इस दौरान हाईजैकर्स लगातार दिल्ली भी आ जा रहे थे, क्योंकि उन दिनों नेपाली कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे, नेपाली कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे बीपी कोइराला दिल्ली में रह रहे थे और ये भी इस मिशन में जुड़े हुए थे। दिल्ली में उन दिनों बीपी कोइराला की पहुँच काफ़ी ऊपर तक ही थी, इसलिए हाईजैकर को छिपाने के लिए एक सेफ़ जगह मिल गई। बीपी कोइराला के बारे में आपको बता देते हैं कि ये उन्नीस सौ उनसठ से 1960 तक नेपाल के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके थे। यही बीपी कोइराला बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्री मनीषा कोइराला के ग्रैंडफादर भी हैं। इसके अलावा बीपी कोइराला के बड़े भाई गिरजा प्रसाद कोइराला और छोटे भाई मातृका प्रसाद कोइराला भी नेपाल के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। पुलिस पूछताछ में हाईजैकर द्वारा किए गए खुलासे में जितने भी नाम पुलिस ने उन सभी को एक साल के अंदर गिरफ़्तार कर लिया। नागेंद्र धुंगेल नाम के व्यक्ति को पुलिस नहीं पकड़ पाई, लेकिन सभी पैसे को रिकवर नहीं किया जा सका क्योंकि हाईजैकर ने उन पैसों को पहले ही ठिकाने लगा दिया था। गिरिजा प्रसाद कोइराला समेत लगभग दर्जन भर व्यक्तियों को विमान अपहरण के आरोप में गिरफ़्तार करते हुए भारत की अलग अलग जेलों में बंद कर दिया जाता है। इस लूट कांड में मास्टरमाइंड गिरजा बापू को तीन साल की सजा दी जाती है। हालाँकि 1975 में जब भारत में आपातकाल का दौर खत्म हो जाता है तो जेल में कैद इन सभी आरोपियों को धीरे धीरे रिहा कर दिया जाता है। ये सभी अपने अपने तरीके से नेपाल में चल रहे मिशन को गति देने में लग जाते हैं। वैसे तो इन लोगों ने पैसा इसलिए चुराया था कि नेपाल में लोकतांत्रिक राज वापस लाने के लिए चल रहे आंदोलन को गति दी जाए और इन पैसों के इस्तेमाल से बड़े पैमाने पर आधुनिक हथियार खरीदे जाए। मगर इस लूट कांड के कुछ ही समय बाद नेपाली कांग्रेस के टॉप लीडर पर ये आरोप लगने लगा कि इन लोगों के जिस मकसद से वो पैसे चुराए थे, उस पर वो कायम नहीं रह सके और बड़े पैमाने पर पैसों को मिसयूज किया गया। आरोप तो ये तक लगा था कि बड़े नेपाली नेताओं ने भी इन पैसों का उपयोग अपने पर्सनल यूज़ के लिए किया। इन सभी आरोपों के बीच संघर्ष का दौर चलता रहा और फाइनली नेपाल में एक ऐसा समय आ गया जब लोकतंत्र के चल रहे आंदोलन को कामयाबी मिलनी शुरू हो गई और देखते ही देखते नेपाल में राजशाही का अंत हो गया। एक बार फिर से लोकतांत्रिक व्यवस्था नेपाल में लागू कर दी गई। लोकतांत्रिक व्यवस्था लागू होने के बाद जो गिरिजा प्रसाद कोइराला कभी विमान अपहरण के आरोप में जेल भेजे गए थे, वही नेपाल के प्रधानमंत्री बन गए। गिरिजा प्रसाद कोइराला एक बार नहीं बल्कि चार टर्म यानी उन्नीस सौ से उन्नीस सौ चौरानवे तक, फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे से 1999 तक, फिर 2002 से 2006 तक और फिर 2006 से 2008 तक नेपाल के प्रधानमंत्री रहे। नेपाल के इतिहास के पहले विमान अपहरण कांड में शामिल लोगों में केवल गिरिजा प्रसाद कोइराला ही एक ऐसे व्यक्ति नहीं जो ऊंचे पद पर गए, बल्कि इस अपहरण कांड में जितने भी लोग शामिल थे सभी समय के नेपाल में ऊंची ऊंची पदों पर पहुंचने में कामयाब रहे। इस लूट कांड में सुशील प्रसाद कोइराला भी बढ़ चढ़कर शामिल हुए थे और उन्होंने भी इस प्लेन हाईजैकिंग में काफी अहम भूमिका निभाई थी। समय का खेल देखिए, अपहरण के बाद छुप छुपाकर वर्षों तक जिंदगी बिताने वाले सुशील कोइराला कुछ समय तक जेल भी रहे और फिर कुछ समय नॉर्मल होने के बाद जब नेपाल वापस गए तो लोकतंत्र की वापसी के साथ ये भी सत्ता में वापस आए और अपने भाई की तरह ही नेपाल के प्रधानमंत्री के पद पर आसीन हो गए। सुशील कोइराला 11 फरवरी 2014 से 10 अक्टूबर 2015 तक नेपाल के प्रधानमंत्री रहे। जिस तरह इस प्लेन हाईजैकिंग में शामिल सभी आरोपी एक समय के बाद नॉर्मल लाइफ में वापस आ गए और ऊंची-ऊंची राजनीतिक पदों तक पहुंचने में कामयाब भी हो गए, उसी तरह जिस DHC 6020 जहाज को हाईजैक करके पैसा चुराया गया था वो जहाज भी तुरंत ही सर्विस में वापस आ गया और लंबे समय तक रॉयल नेपाल एयरलाइंस का हिस्सा बना रहा। हालांकि एयरक्राफ्ट की विदाई सुखद तरीके से नहीं हो पाई, क्योंकि अपहरण की घटना के बाद भी वर्षों तक ये जहाज सेवा में लगा रहा और फाइनली 2014 के फरवरी महीने में उस समय दुर्घटनाग्रस्त हो गया जब इस जहाज में 18 लोग सवार थे। एयरक्राफ्ट के एक्सीडेंट की वजह से सभी 18 के 18 लोग मारे गए। इस विमान के क्रैश होने के बाद फिर से जहाज के टुकड़ों को जमा किया गया और फिर से उसे अच्छे से जोड़ते हुए इसे तैयार किया गया और फिर इसे प्रतीक बनाते हुए नेपाल के म्यूजियम में डाल दिया गया। उस समय दुनिया ने इस अपहरण कांड की काफी आलोचना की थी, मगर नेपाली कांग्रेस के लिए अपहरण आज भी सम्मान की बात है और नेपाली कांग्रेस से जुड़े लोग अक्सर इस अपहरण कांड के जरिए ये बताने की कोशिश करते हैं कि नेपाल में लोकतंत्र स्थापना के लिए इन लोगों ने कितना संघर्ष किया है। हाल में ही इसी प्लेन हाईजैकिंग पर एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई गई है, जिसे बड़े सम्मान के साथ नेपाल में बड़े स्तर पर देखा गया। इस विमान अपहरण कांड के बारे में एक सवाल आमतौर से लोगों के ध्यान में आता है कि आखिर इस जहाज को घास से भरे मैदान में उतारने का बड़ा जोखिम क्यों लिया गया। तो आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं कि यही सवाल हाईजैकर से पुलिस द्वारा पूछा गया तो उन्होंने बताया कि पहले प्लान था कि बिहार के किसी एयरपोर्ट पर जहाज को उतारा जाएगा, मगर ये प्लान बदलना पड़ा क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा खतरा था। अगर प्लेन किसी एयरपोर्ट पर उतारना था तो वहां पर मौजूद कर्मी अपहरणकर्ता को मार भी सकते थे, इसलिए प्लेन को बदलते हुए खतरा उठाने का फैसला किया गया। जहाज को घास वाले मैदान में उतारा गया। दोस्तों, विमान अपहरण की इस घटना के बारे में आपकी क्या राय है और आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Good luck.